नमस्कार दोस्तों, Kanchan's World Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख के जान गए होंगे कि आज मैंने बनाया है अपने किचन में gajar ka halwa और बहुत आसान तरीके से, दो step Mein. तो चलिए आपको भी मैं बताती हूँ। तो ये गाजर धुलकर मैंने रख ली है दो तीन पानी से, गर्म पानी से धो लीजिए तो और भी अच्छा। और ये मैं अपने बैठी हूँ बागीचे में, धूप में बढ़िया बैठ के मैं इसे कद्दूकस कर रही हूँ। तो महीन वाले कद्दूकस की तरफ से महीन करिएगा इससे कद्दूकस, और जो मोटा वाला होता है साँचा उससे मत कीजिएगा, महीन वाले से करेंगे ना तो फटाफट गाजर पक जाएगी। देखिए मैंने ये सारा कद्दूकस करके रख लिया था बागीचे में बैठ के, और अब आ गई हूँ मैं किचन में और कढ़ाई चढ़ा दी है मैंने गैस पर। और इधर मेरी उधर देखिए गैस चल रही है, उसमें चढ़ी है चाय। तो दो बड़े चम्मच मैं इसमें डालूँगी देसी घी, और ये मेरा गाय का घी है, घर में ही बनाती हूँ। तो अपने अकॉर्डिंग आप अगर आप देसी घी पसंद करते हैं तो आप इसमें दो से तीन चम्मच डाल सकते हैं, क्योंकि गाजर के हलवे में देसी घी वैसे भी बहुत अच्छा लगता है। सबसे पहले मैंने डाले हैं खरबूजे के बीज, और देखिए किसे चटक रहे हैं, ये बहुत अच्छे लगते हैं। आपने कभी नहीं खाए होंगे खरबूजे के बीज गाजर के हलवे में, लेकिन मैं डालती हूँ तो आपको बता रही हूँ बहुत स्वादिष्ट लगता है, बहुत क्रंची सा एक स्वाद आता है इसमें। तो प्लीज़ इसे बहुत ज़रूर से ज़रूर डालिएगा, और अगर आपको नहीं पसंद है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर पसंद है तो इसे डालिए। डाल के देखिए एक अलग ही स्वाद आएगा गाजर के हलवे में। तो ये सारा हल्के से आंच में मैंने भून के निकाल लिया है। अब डाले हैं चार पांच काजू और पाँच छः बादाम, और इन्हें भी हल्का हल्का रोस्ट करेंगे, केवल ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लाल नहीं करेंगे। और ये पता है आप जब इसे भून लें, तल लेंगे हल्का सा तो स्वाद अलग ही हो जाता है। कच्चा डालेंगे तो थोड़ा अलग स्वाद आएगा, लेकिन हल्का सा पका के डालेंगे तो और भी अच्छा gajar ka halwa आपका बनेगा। बहुत आसान तरीका बताऊंगी, केवल दो step में आप gajar ka halwa रेडी कर लेंगे। कोई ताम झाम नहीं, कोई खोए की ज़रूरत नहीं, बिना मावा के बनाइए gajar ka halwa और आनंद लीजिए। बहुत पौष्टिक होता है, बच्चों को बना के जाड़े में खिलाइए। और बस ये तेल घी हमारा गर्म ही है, इसमें हम डाल देंगे घिसी हुई गाजर। ये आधा किलो गाजर है और मैंने इसे कद्दूकस करके दो तीन पानी से कद्दूकस करने के बाद भी धो लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। और ऊपर का भाग निकाल दीजिए, ऊपर का जो हरा वाला भाग होता है उसे ज़रूर निकालिएगा, वरना करछाइन जैसी आने लगती है इसमें। अगर हरा वाला पार्ट आप डाल देंगे ना गाजर का तो करछाने लगेगा, अजीब सी स्मेल एक आती है, तो उसे ज़रूर हटा दीजिएगा। और बस फिर कद्दूकस कर लीजिए। और मैंने डाला है यहाँ पर एक किलो फुल क्रीम दूध। दूध डालते हुए मैं आपको नहीं दिखा पाई हूँ, वीडियो मैं खुद बनाती हूँ, ये कब बंद हो जाती पता नहीं चलता, तो वो मैं दूध डालते आपको नहीं दिखा पाई, पाई हूँ, इसके लिए बहुत माफ़ी चाहती हूँ। ये एक लीटर दूध था, फुल क्रीम दूध जो मैंने इसमें डाला है। आधा किलो गाजर में एक लीटर दूध मैंने डाला है। आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अगर आपके पास एक लीटर नहीं है तो आप आधा लीटर में भी इसे बना सकते हैं।
बस इसे हम डाल देंगे और ये देखिए अच्छे से उबल रहा है दूध। और ये पता है गाजर का हलवा आप बना के जाड़े में खाइए तो खून तो बढ़ता ही है, स्वादिष्ट तो होता ही है, उसके अलावा ये पौष्टिक बहुत होता है गाजर, आँखों की रोशनी के लिए और और भी ब्लड बढ़ाता है ये। और बच्चे ऐसे नहीं खाते हैं मेरे, लेकिन अगर हम गाजर का हलवा बना देते हैं तो वो बड़े शौक़ से खा लेते हैं। देखिए कितनी अच्छे से उबल रही है ये। इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे सौ से डेढ़ सौ ग्राम चीनी। आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो अपने हिसाब से डाल दीजिए। मैं तो कम मीठा बनाऊंगी, गाजर भी मीठी क्योंकि होती है तो चीनी कम ही डालिए। और जितने भी मैंने भून ये तल के रखे थे मेवे, वो मैं इसी में डाल दूँगी। मेवे जब सॉफ्ट हो जाते हैं ना तभी अच्छे लगते हैं, ऊपर से आप मेवे डालिए तो मज़ा नहीं आता है। जब आप इसी में डाल दीजिए। और एक बात बताऊँ आपको, आप इसमें डाल देंगी लेकिन ये जो मैंने इसमें खरबूजे के बीज डाले थे ना, ये वैसे के वैसे क्रंची ही बने रहेंगे इसमें। बस इसे हम खूब अच्छे से उबाल लेंगे तेज़ आंच पर। और क्योंकि ये दूध मैंने जो डाला है ना, इसे जलना, ये जब जल जाएगा मतलब जब गाढ़ा हो जाएगा तभी ये हमारा गाजर का हलवा रेडी होगा। तो इसे हम तेज़ आंच पे उबालेंगे। और जब भी आप इसे तेज़ आंच कीजिए ना तो आप वहीं पर बैठिए। ये पाँच छः इलायची मैंने ले ली है, उसके बीज निकाल लिए हैं, छोटी इलायची, और उसे कूट लिया है मैंने। देखिए दूध मेरा बिल्कुल सूख गया है इसका और कुछ पल में ही ये रेडी हो जाएगा। इधर मैंने दाल चढ़ाई थी, देखिए सब नीचे आ गई है दाल। चाय बनाने के बाद दाल चढ़ा दी थी। और बस इस देखिए बिल्कुल रेडी होने की कगार पे है ना, बिल्कुल सूख गया। कुछ ताम झाम इसमें नहीं करनी है। गाजर का हलवा बाज़ार में तो बड़ा महंगा मिलता है, लेकिन घर में बनाइए बड़े आराम से बन जाता है। कोई ज़्यादा पैसे मतलब सामान भी नहीं इसमें लगता है। अब हम इसमें छोटी इलायची मिला के बस अच्छे से चला दीजिए और इसे एक बाउल में परोस दीजिए। आप आप खाइए, अपने रिश्तेदारों को खिलाइए। बच्चे बड़ी शौक़ से ये खाते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया स्वादिष्ट हलवा तैयार है। तो आइए देर किस बात की, हलवा मेरा रेडी है। आइए सब मिलकर इसका आनंद लेते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा।